युहन्ना रचित सुसमचार चौदुआ अध्याय तुम्हारा मन व्याकुल ना हो। तुम परमेश्वर पर विश्वास रखते हो, मुझ पर भी विश्वास रखो। मेरे पिता के घर में बहुत से रहने के स्थान है। यदि ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं त कर तुम्हारे लिए जगह तयार करूं, तो फिर आकर तुम्हें अपने यहां ले जाऊंगा, कि जहां मैं रहूं, वहां तुम भी रहो, और जहां मैं जाता हूं, तुम वहां का मार्ग जानते हो। थुमा ने उससे कहा, हे प्रभु, हम नहीं जानते कि तु कहा जाता है, तुम मार्ग कैसे जाने? ईशु ने उससे कहा, मार्ग और सच्चाई और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता, यदि तुमने मुझे जाना होता, तो मेरे पिता को भी जानते, और अब उससे जानते हो, और उससे देखा भी है। फिलिपुस ने उससे कहा, हे प्रभु, पिता को हमें दिखा दे, यही हमारे लिए बहुत है। यशु ने उससे कहा, हे फिलिपुस, मैं इतने दिन से तुम्हारे साथ हूं, और क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा है, उसने पिता को देखा है। तू क्य प्रतीती करो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है। ये बातें जो मैं तुम से कहता हूँ अपनी और से नहीं कहता, परंतु पिता मुझ में रहकर अपने काम करता है। मेरी ही प्रतीती करो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है। नहीं तो कामों ही के कारण मेरी प्रतीती करो। मैं तुम से सच-सच कहता हूँ कि जो मुझ पर विश्वास रखता है ये काम जो मैं करता हूँ वह भी करेगा, वरं इनसे भी बड़े काम करेगा क्योंकि मैं महीमा हो, यदि तum मुझ से मेरे नाम से कुछ मांगोगे, तो मैं उसे करूँगा, यदि तum मुझ से प्रेम रखते हो, तो मेरी आग्याओं को मानोगे, और मैं पिता से बिntपी करूँगा, और वेह तुम्हें एक और सहायक देगा, कि वेह सरवदा तुम्हारे साथ रहे। क्योंकि वेह तुम्हारे साथ रहता है और वेह तुम में होगा, मैं तुम्हें अनात न छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे पास आता हूँ। पास मेरी आग्या है और वेह उन्हें मानता है, वही मुझसे प्रेम रखता है, और जो मुझसे प्रेम रखता है, उस से मेरा पिता प्रेम रखेगा, और मैं उस से प्रेम रखूंगा, और अपने आप को उस पर प्रगट करूंगा। उस यहुदा ने जो इसकर्योती न था, उससे कहा, हे प्रभु, क्या हुआ कि तु अपने आपको हम पर प्रगट किया चाहता है, और संसार पर नहीं? इशुन ने उसको उत्तर दिया, यदि कोई मुझसे प्रेम रखे, तो वह मेरे वचन को मानेगा, और मेरा पिता उससे प्रेम रखेगा, और हम उसके पास आएंगे, और उसके साथ बास करेंगे, जो मुझसे प्रेम नहीं रखता, वह मेरे वचन को नहीं मानता, और जो वचन तुम सुनते हो, वह मेरा नहीं, बरन पिता का है, जिसने मुझे भेजा। संसार देता है, मैं तुम्हें नहीं देता, तुम्हारा मन न घबराए और न डरे। तुमने सुना कि मैंने तुमसे कहा कि मैं जाता हूँ, और तुम्हारे पास फिर आता हूँ। यदि तुम मुझे से प्रेम रखते, तो इस बात से आनंदित होते कि मैं पिता के पास जाता ह और मैंने अब इसके होने से पहले तुम से कह दिया है कि जब वह हो जाए तो तुम प्रतीती करो, मैं अब से तुम्हारे साथ और बहुत बातें ना करूंगा, क्योंकि इस संसार का सरदार आता है और मुझ में उसका कुछ नहीं, परंतु यह इसलिए होता है कि संसार जाने कि मैं पिता से प्रेम रखता हूँ, और जिस तरह पिता ने मुझे आग्या दी, मैं वैसे ही करता हूँ, उठो यहां से चलें।